काश यार सीए की PASS percentage 100% होती, जो बच्चा टेस्ट देता वो पास हो जाता, कितना आसान हो जाती जिंदगी। बट एक बात सोचो, अगर सब पास हो जाते तो क्या इस कोर्स की वैल्यू रहती? The answer is no. और इसी बारे में अब हम डिस्कशन करने वाले इस वीडियो में। मेरा नाम है shubham keswani, welcome to our YouTube channel. And इस वीडियो पे लाइक टारगेट रखते हैं सर कितना, 100 लाइक्स का, और डिस्कशन करेंगे कि क्यों इस सीए कोर्स की वैल्यू है, क्या होगा अगर 100% PASS परसेंटेज हो जाए, क्या आपकी वैल्यू तब भी रहेगी या नहीं, ये सारे डिस्कशन करके चलेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये बात मान के चलो कि आप जिस motivation के साथ आज पढ़ पा रहे हो वो इसीलिए क्योंकि इसकी PASS परसेंटेज 100% नहीं है। आप खुद सोचो, जो बीकॉम ऑनर्स के एग्जाम्स होते हैं पूरे देश भर में सारे कॉलेजेस ये कोर्स करवाते हैं, बट अल्टीमेटली क्या हम बीकॉम ऑनर्स को वैल्यू देकर चलते हैं? The answer is no. आज अगर सीए कोर्स की वैल्यू है वो इसी वजह से है कि यहां पे जो पेपर है उसकी क्वालिटी अच्छी है, जो यहां पे क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं वो अच्छे हैं। Plus if you talk about the level of the subjects, financial reporting, auditing, direct taxes, indirect taxes, strategic financial management, costing, law, ये सारा का सारा जो चीजें आप यहां पे सीखते हो ये आपको एलिजिबल बनाती है कि आप अपना खुद का भी अगर कभी बिजनेस स्टार्ट करना चाहो तो वो भी आप एकदम शानदार तरीके से कर सकते हो। और सोचो ना, अगर एक्चुअल में PASS परसेंटेज 100% कर दी तो क्या होगा? क्या आपको एक्चुअल में खुशी होगी पास होने की, या फिर आपको लगेगा यार मैं भी तो इस भीड़ का ही हिस्सा हूं, मैं भी तो वैसा ही हूं जैसे ये सब हैं, फिर क्या फायदा मेरा हार्डवर्क करने का, क्या फायदा मेरा मेहनत करने का, क्या फायदा सुबह टाइम से उठने का, क्या फायदा इतने सारे क्वेश्चंस को बार-बार करने का। तो एक बात तो आपको समझनी पड़ेगी, क्योंकि इस कोर्स में सिर्फ और सिर्फ मेरिट बेसिस पे आगे बढ़ाया जाता है। इस कोर्स में जो व्यक्ति, जो बच्चा लगन से अपनी आर्टिकलशिप पूरी करता है, लगन से आर्टिकलशिप के साथ पढ़ाई करता है, देखो ये कोर्स आपको सिर्फ ये नहीं सिखाता कि डायरेक्ट टैक्सेस क्या है, इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या है, ऑडिट क्या है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग क्या है। ये तो I think आप खुद भी अगर घर पे बीकॉम ऑनर्स करो, एमकॉम करो, तब भी आप ये चीजें सीख जाओगे। बट ये कोर्स आपको सिखाता है डिसिप्लिन एंड कंसिस्टेंसी। ये आपको सिखाता है कि भाई मेहनत की वैल्यू क्या है। अगर आप किसी से भी पूछो, जैसे कि अगर आप शार्क टैंक देखोगे, अभी नमिता थापड़ का रिसेंटली जो एपिसोड हुआ कौन बनेगा करोड़पति में, उनसे पूछा अमिताभ बच्चन ने, आप इतना फास्ट फास्ट कैलकुलेशंस कैसे कर लेती हैं, ये किसने सिखाया? उन्होंने ये बोला, ये उन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स में सीखा है। अगर आपको 3 घंटे नहीं पूरा दिन दिया जाए पेपर देने के लिए, आपको नहीं लगता आपका माइंड स्लो हो जाएगा? आपको नहीं लगता आप बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो जाओगे? और जो चीजें आप फास्ट फास्ट करने की कोशिश करते हो कैलकुलेटर पे और तेजी से, वो आपकी एफिशिएंसी भी डाउन आ जाएगी। तो यही पॉइंट है, अगर आप पे प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है, अगर आपको बोला जा रहा है कि चीजें आपने जल्दी निपटानी है, फटाफट निपटानी है, वो इसलिए नहीं है कि क्योंकि आपको icai दबाना चाहता है, क्योंकि icai आप पे अननेसेसरी प्रेशर कुकर क्रिएट करना चाहता है, नहीं, वो आपको सिखाना चाहता है कि जिंदगी ऐसे ही है, रोज जिंदगी में नए चेंजेस आएंगे। ये icai कैसे सिखाता है? अमेंडमेंट्स के थ्रू। रोज आपको लड़ना है और जो सक्सेसफुल होते हैं उनकी परसेंटेज कम होती है। ये icai कैसे सिखाता है? टफ पेपर बना के, क्योंकि सिर्फ पढ़ने से काम नहीं होता, जो दिमाग से टफ होता है वही इन पेपर्स को क्लियर करता है और आगे बढ़ता है। तभी मैं कह रहा हूं इस कोर्स की तभी वैल्यू है। अगर आज मार्केट में आप जाते हो, जो बच्चे सिर्फ ग्रेजुएट करते हैं उनको पंद्रह पंद्रह बीस बीस हजार की नौकरी मिलती है, बट बिग फोर्स जितने भी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को हायर करती हैं मोस्टली सबको कम से कम एक लाख रुपए प्र-, प्रति मंथ मिलता है। Every month every chartered accountant is earning minimum one lakh rupees. ऐसा क्यों हो पा रहा है? बिकॉज उसने वो सीए एग्जाम क्लियर किया है, तभी इस कोर्स की वैल्यू है, क्योंकि इसकी PASS percentage 100% नहीं है। अगर ये बात अच्छी लगी हो तो do give it a like. I am proud to be a chartered accountant because इस कोर्स ने मेरी फैमिली को बहुत हेल्प किया। If I talk about my father, I know where he has come from, किस तरह से he used to live with his family, कैसे ये सब लोग रहते थे, किस तरह से किन कंडीशंस में किन हार्डवर्क के साथ ही हैज कम फॉरवर्ड और आज हम कहाँ हैं। ये सिर्फ इस कोर्स की वजह से, ये सिर्फ इस वजह से है क्योंकि ये कोर्स सिर्फ उन्हीं को आगे बढ़ाता है जो मेहनत करते हैं और लगन से आगे बढ़ते हैं। तो मेरी यही ख्वाहिश है कि अगर आज आप इस कोर्स में हैं तो पूरी शिद्दत से पढ़ाई करें और घबराते क्यों यार, खुशी से अगर पढ़ोगे तो पक्का आपकी जीत होएगी। खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Stay subscribed for more such videos.